प्रेंड्स आजकर ये वीडियो आपके लिए बहुत ही यूसफुल होने वाला है क्योंकि मैं आपको बताऊंगी साधियों का बहतरी नियूज जिनको पहन पहन कर आप पूप चुके होते हैं तो किस तरह से हम उनको डिफरेंट वे में यूज करके उन साधियों को एक बहतरी डिस्प्ले कर सकते हैं जब मैं जॉब कर रही थी टीचर थी तो महीने दो महीने में साधियों का एक वार राउंड लगी जाता था लेकिन जब मैं जॉब नहीं कर रही हूँ तो साधिया रखी ही रहती है और दीवाली के साधा ही करते समय हूए और जब साधियों को मैंने धूप लगाया तो उसमें देखा एक मेरी साडी जोतीना उसमें जगे जगे पर जहां से तह बनाते हैं तो वहां से वह कट हो गए थे अब उस साडी को पहना भी नहीं जा सकता था तो उसका भी फ्रेंड्स देखी मैंने किस तरह से यूज किया उसका एक तुमेरे सेंटर के लिए एक करडेन बनाया हुआ है औ और साइड बाइ साइड के लिए यह दो यानि बीच में से कट करके इस तरह से बीच में कट करके मैंने यह दो छोटे करटेन बनाये हैं क्योंकि मुझे यूज करना था एंड जो साडी के पल्लू था जोकि बहुत ही रिच था उससे मैंने यह कुशन कवर निकाले और इन को मैं फेस्टिज सीजन में ही यूज करती हूँ मुझे बहुत ही अच्छी लगते हैं कुशन कवर आप देख सकते हो इन कुशन कवर को बनाने के बाद भी इतना कपड़ा बचा था कि मैंने अपनी इस सेंटर टेबल के लिए एक रनर भी बना लिया पीछे मैंने ब्लाउस इसे मैंने फ्रेंड सी देखिए अपना मैचिंग के लिए पर्दों से मैचिंग के लिए मैंने ये फोटो फूरीम भी बना लिया तो देखिए ये सब ही चीजें जो की हाँ से बनाई गई है कितना ब्यूटिफुल लुक दे रही है मेरे ड्रॉइंग रूम को अपनी साडी की इस में पूरी साडी में जगे-जगे पर मोती लगे हूँ है तो जब भी मैं इसको पहनती हूँ तो ये चुपते हैं या फिर मैं बैठना अगर बैठती हूँ तो भी ये मुझे बहुत प्रॉब्लमेटिक साडी है तो मैं आपको दिखाती हूं कि इसका मैं किस तरह से यूज करती हूं अब मैं कर्टेन बनाने जा रही हूं और कर्टेन को बनाने के लिए पहला जो प्रोसीजर है वो निफा बनाना है तो इसमें चुकिंगी मोती लगे हुए हैं तो यह मोती की बज़े से मैं इसको मशीन से नहीं सिल सकती क्योंकि मशीन जो है उससे वर्क इसमें नहीं हो पाएगा इन मोतीयों की वज़े से तो हाँ सी ही मैं यह काम करने जा रही हूँ और आप समझ गए होंगे जहां पर रॉट डाली जाती है उस पोश्चन को मुझे इन दोनों सिले हुए पर्दों को मैंने एक के बाद एक लगा दिया इट मींस पहला एक आगे और दूसरा पीछे अब चुकि पर्दे लाइट शेड में है तो मैंने टैसल वाली अपनी एक लटकन भी बना ली और फिर ये वेस्ट नोटबुक के दौनों गत्नों को निकाल करके और कट करके कुछ मुझे फ्रेम भी बनाने थे तो वो मैंने बना लिया क्योंकि मुझे अपनी खाली दीवार को डेकुरेट करना है परदों को हाइलाइट करते हुए ये देखे मैने किस तरह से बनाया और ये देखे किता प्यारा वियू आया लेटकन को मैंने साइड बाई साइड लगा दिया और अपनी टैसल से बने हुए कुश्शन्स को रखा कितना ब्यूटिफुल ब्यूटिफुल लुकार रहा है तो फ्रेंड्स कुछ सारिया हमारे पास ऐसी होते हैं जिनको ना तो हमें किसी को देते बनता है और ना ही हमने अपने कबर्ड में अगर रखते हैं तो जगे बहुत जादा गेरते हैं तो इसलिए आप भी अगर कुछ आपको आइडियास मिला हो तो आप भी कुछ ऐसे ही बेत आप बनाया हुआ है तो फ्रेंड्स अब में आपको बहुत ही यमी शाम सबेरा एक रैस्पी बताने जा रही हूँ कोफता रैस्पी जिसको बनाने में सिर्फ और सिर्फ 10-15 मिनट ही लगते हैं तो आईए देखते हो कैसे बनाते हैं शाम सबेरा रैस्पी बनाने के लिए 200 ग्राम साब धुला हुआ पालक लिया और इसके डंठल को अच्छे से तोड़ दिया दो मिनट तक इस पालक को पकाया पकाने के बाद इसको थंडे पानी में चिल्ड वाटर में डालना है डालने के बाद वाटर को थंडे वाटर को बिल्कुल निकाल देना है और मिक्सी में डाल कर इसको ग्राइंट किया अब पनी के बॉल्स पनाने के लिए धाई सो ग्राम से लेकर के तीन सो ग्राम कद्दू कस किया हुआ पनी लिया इसमें आधा चमच काली मिर्च दो चमच मैदा और थोड़ा सा नमक आधा चमच के करीब नमक डाला सभी चीजों को डालने के बाद अच्छे से हमने इसको मिक्स किया और मिक्स करने के बाद हमने चोटी-चोटी बॉल्स पना लिए ये साथ बॉल्स बनकर तयार है अब इस ग्राइंट के हुए पालक को मैंने एक जार में निकाला निकालने के बाद दो चमच ब्रैट का चूरा लिया तो आप बेशन डाल सकते हैं दो से तीन चम्मच बेशन डाल दिया और थोड़ा सा आमचूर पावडर थोड़ा सा रैड चिली थोड़ा सा नमक गरम मसाला भुना हुआ जीरा थोड़ा सा धनिया पावडर इन सभी को डाल कर अच्छे से मिक्स कर लेना है यहाँ पर हमें ये भी ध्यान रखना है कि ये मिश्रण जादा टाइट ना हो जाए अदर्वाइस हमारे जो कोफता है वो भी टाइट ही बनेंगे हाथोपर थोड़ा सा ओयल लगा करके और ये जो पालक का मिश्रण था इसको हतेली पर रखकर और बीच में बॉल को रखकर के हमने इस मिश्रण को पनीर के बॉल के चारो तरफ लपेट लेना है एक शिप देनी के बाद हमने इसको चारो तरफ से मैदे में लपेटा ताकि हमें इसको फ्राई करने में दिक्कत ना हो और मीडियम आज पर इन कोफता को एक करके ब्राउन होने तक हलका गोल्डन होने तक हमें इनको फ्राई कर लेना है अब एक पैन में थोड़ा सा तेल या मखन डाल कर 6-7 लेसन की कली, अधरक, हरी मिर्च, जीरा और मोटा कटा हुआ दो प्याज, चार मीडियम साइज में टमाटर, एक चमच कश्मीरी लाल मिर्च, स्वादा निसा नमक, इन सभी को डाल करके और फ्राई कर लें, डेड़ कप डालें और 6-7 काजू भी इसमें डाल लें, दो मिनट तक बॉयल करने के बाद इसको मिक्सी में ग्राइंट करके और चनी से चान लें, अब एक पैन में थोड़ा सा तेल, थोड़ा सा धनिया पावडर, बुना जीरा, और थोड़ी सी रेट चिली, इस अभी को डाल कर और ज को चलाते रहें, और हाँ आधा चमत चीनी डालना ना भूलें, अब फ्राइट बॉल्स को दो भागों में कट कर लें, और हमारी ग्रेवी में गर्मा गरम ग्रेवी में आप इसको डेकुरेट कर दें, आप चाहे तो इस डिश को कसूरी मेती या क्रीम से डेकुरेट कर लें इस रेस्पी को आप जरूर ट्राइ करें, यह इतनी टेस्टी बनती है कि आप और आपके फैमली मेंबर से इसको बार बार खाना पसंद करेंगे